All right and welcome to all in today's the Hindu news discussion. Now complete news analysis में आपका स्वागत है। हर एक पेज को पेज वाइज डिस्कशन के बेसिस पर डिस्कस करते हैं और एक नया सेक्शन हमने ऐड किया है। हर एक न्यूज को हम कैसे प्रीलिम्स से इससे क्वेश्चन फ्रेम होगा और कैसे इससे मेंस से क्वेश्चन फ्रेम होगा, ये हमने ऐड किया है और हर एक न्यूज़ में हम आपको बताते हैं। प्लस डेली के बेसिस पे Monday to Friday answer writing भी करवाई जाती है। पहला सेक्शन क्या है एनालिसिस का, ओवरऑल न्यूज़पेपर के बारे में बताना। गुपकर अलायंस ने बात की है कि हम मिस्टर मोदी से मिलेंगे, इस पूरी न्यूज़ को डिस्कस करेंगे। दूसरा है आरटीपीसीआर टेस्ट, अगर आपको कहीं एक जगह से दूसरी जगह जाना है तो आरटीपीसीआर टेस्ट करवा के जाना पड़ेगा। यूपीएससी के लिए कैसे काम के लिए है, आरटीपीसीआर को जानेंगे। यूजीसी के बारे में यहाँ पर जानेंगे, अभी इससे रिलेटेड पूरी न्यूज़ को भी डिस्कस करूंगा और यूजीसी जो पूछा जाएगा उसके बारे में भी डिस्कस किया जाएगा। मानस नेशनल पार्क में जो सुअर हैं यानी कि पिग हैं, वर्ल्ड के रेयरेस्ट और स्मॉलेस्ट जो वाइल्ड पिग है उनको रीइंट्रोड्यूस करवाया गया है, ये क्या है और मानस नेशनल पार्क के बारे में डिस्कस करेंगे। एडिटोरियल बहुत सारे हैं और बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट एडिटोरियल हैं। सेडिशन पे एडिटोरियल आज बहुत बेहतरीन एडिटोरियल आया है, इसको डिस्कस करेंगे। महात्मा गांधी के कोट भी जानेंगे कि सेडिशन पे क्या है, जो आपने आंसर राइटिंग कर चुके हैं हम लोग, उसमें आप ये कोट इंक्लूड कैसे करोगे। मिस इन्फॉर्मेशन के बारे में पूरी जानकारी लेंगे। ओपेड पेज के आर्टिकल हैं। मेल न्यूट्रिशन के लिए पूरा मैंने आज का आंसर राइटिंग आपके लिए फ्रेम किया गया है और कम्युनिटी किचन इसमें कैसे हेल्प करेगा ये भी हम आपको बताएंगे। उसके बाद वर्ल्ड की न्यूज़, फिर बिजनेस न्यूज़ और डिटेल में ये हम करते रहेंगे। अगर आप सोशल मीडिया से कट भी हैं फिर भी आपको टेलीग्राम एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेनी है। सर्च बॉक्स में टाइप करना है at the rate P R publication और पी आर पब्लिकेशन की तरह ही आपको बहुत सारे चैनल मिल जाएंगे जो आपको स्टडी मटेरियल देते हैं। Now P R publication जैसे ही ये फ्री ग्रुप ज्वाइन करेंगे तो आपको क्या मिलेगा, देखिए डेली के बेसिस पर आपको एक तो यूपीएससी मेंस क्वेश्चन मिल जाता है। इस क्वेश्चन के लिए आंसर कैसे लिखना है वो भी मैं आपको वॉइस नोट भेज देता हूँ। और डेली के बेसिस पर जो हमारे पेड यूज़र, चाहे आप हिंदी माध्यम के हो या अंग्रेजी माध्यम के हो, आपको डेली के बेसिस पे आपको आंसर राइटिंग मिल जाती है। फ्री में हम आपसे शेयर कर देते हैं उनका जो आंसर राइटिंग लिखते हैं। हालांकि इससे आपको आंसर राइटिंग लिखनी तो नहीं आएगी, बट एक सैंपल पता चल जाता है, क्योंकि आंसर राइटिंग करने के लिए आपको खुद लिखना पड़ेगा, राइट। बट अगर आप चाहते हैं अपनी यूपीएससी की जर्नी एक प्रॉपर गाइडेंस में, एक राइट डायरेक्शन में आपको करनी है, अफोर्डेबल प्राइसेस में करनी है, तो आप हमारे पेड प्लान्स को ज्वाइन कर सकते हैं। yearly plan है फोर नाइन्टी नाइन रुपीज़ का, जिसमें एक साल तक the Hindu के नोट्स जो एक्सक्लूसिव हम देते हैं, Monday to Friday answer writing होती है, पेड यूजर के आंसर राइटिंग चेक कर सकते हो। एनसीईआरटी सिक्स टू ट्वेल्थ सभी सब्जेक्ट के chapter wise notes, phone guidance आपको मिल जाएगा। और सबसे ज़्यादा जो यूनिक प्लान है वो नाइन नाइन्टी नाइन रुपीज़ का है, यानी कि अभी आप एनसीईआरटी रिवाइज कर रहे हो तो एनसीईआरटी टेस्ट सीरीज मिलेंगी सभी चैप्टर की, चैप्टर वाइज टेस्ट। सोचो सिक्स्थ सेवन्थ एट्थ कोई भी चैप्टर रिवाइज कर रहे हो उसका टेस्ट दे दो।
UPSC CSAT का वीडियो कोर्स मिलेगा, 16 वीडियोस आपको मिलेंगी और ये लाइफ टाइम है, एक बार एक्सेस कर लिया फिर उसके बाद पेमेंट करने की जरूरत नहीं है। नाइन नाइन्टी नाइन रुपीज़ में आपको yearly plan में भी ऐड किया जाएगा, एनसीईआरटी टेस्ट सीरीज भी और UPSC CSAT भी। लेना बहुत सिंपल है, दिए गए नंबर पर google pay फ़ोन पे कर सकते हैं। जो भी पेमेंट करेंगे उसकी स्क्रीनशॉट सेम नंबर पर हमें व्हाट्सएप करनी है और हम आपको अपने टेलीग्राम प्राइवेट ग्रुप से ऐड कर लेंगे। चलिए शुरू करते हैं आज का न्यू डिस्कशन। सुबह सुबह मिल रहा होगा तो बहुत मज़े भी आ रहे होंगे, ठीक है। आप कह रहे होंगे सर एक दिन तो सुबह देते हो फिर एक दिन सीधे बारह बजे, और कमेंट में चुटकियाँ लेते हैं कि आज सर तो बहुत जल्दी डाल दिया, ठीक है। आज करके दिखाओ कमेंट, ठीक है। आज रियल वाला करना कि सर ने तो आज सबसे पहले ही अपलोड कर दिया। चलिए जोक को साइड में रखते हैं। Gupkar alliance leader decide to attend meeting with Modi. Gupkar alliance, सबसे पहले गुपकर अलायंस नाम क्यों दिया गया? श्रीनगर में एक यार एक रोड है, अब वहाँ के जितने भी नेता हैं जो बेरोजगार नेता बैठ गए हैं, अब जिनका कुछ काम धाम नहीं है, तो जब 5 अगस्त 2019 को हमारा जम्मू एंड कश्मीर जो एक राज्य हुआ करता था स्पेशल स्टेटस वाला, उसको दो यूनियन टेरिटरी यानी कि केंद्र शासित प्रदेश में बांट दिया गया। अब सिंपल सी बात है, जो मुख्यमंत्री चीफ मिनिस्टर रहे होंगे महबूबा मुफ्ती जैसे, और बहुत सारे जो लीडर्स हैं जैसे फारूक अब्दुल्ला हैं, महबूबा मुफ्ती हैं, ठीक है। तो अब ये बेरोजगार हो गए कि यार अब जॉब कैसे मिलेगी, तो ये सब सभी पार्टीज़ के लीडर आए और एक जगह मिले और उस रोड का नाम था गुपकर। और सब ने कहा कि यार फिर वही कि हमारा जो पुराना राज्य था उसके जो सिटीजन एंजॉय करते थे पावर, उन सबको फिर इंटरनेट शटडाउन के बारे में बात की गई और बहुत सारे इन्होंने ये सब चीज़ें, और इसी पूरे अलायंस को बोल दिया गया गुपकर अलायंस। और कुछ क्या यूनिक चीज़ है क्या? बिल्कुल भी नहीं है। बहुत सारे बेरोजगार जो लीडर्स मिलते हैं वो मिलके ऐसी चीज़ें करते हैं, तो वो गुपकर अलायंस। आप कहोगे बहुत ज़्यादा सर एक्सट्रीम आप बोल रहे हो, आप क्रिटिसाइज़ कैसे कर सकते हो? ये मैं सिर्फ समझाने के लिए बोल रहा हूँ। मैं ये बोल रहा हूँ कि UPSC पॉइंट ऑफ व्यू से बिल्कुल भी इंपॉर्टेंट नहीं है, ना ही प्रीलिम्स में आएगा ना ही मेंस में, बनाने की कोई ज़रूरत नहीं है। और मैं ना ही किसी पार्टी को सपोर्ट कर रहा हूँ, ना ही किसी को एक्सट्रीम चीज़ें नहीं, बस सिर्फ थोड़ा सा फन हो जाए पढ़ने में और थोड़ा बोरिंग ना लगे चालीस मिनट का लेक्चर, ये भी थोड़ा इंश्योर करके चलूँगा, ठीक है। चलिए, तो अब ये लोग जो बेरोजगार नेता वगैरह होते हैं तो वो प्रोटेस्ट वगैरह करते हैं, तो इस पर क्या होता है कि हमारे होम सेक्रेटरी इनविटेशन दे देते हैं इन लोगों की, चलो आओ पीएम मोदी से मिलो और अपनी अपनी चीज़ें बता देना, ठीक है। तो 24 जून को मीटिंग होने वाली है, आज है जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ आज है 23 और सुबह के बज रहे हैं आपके आ, पाँच बज रहे हैं, ठीक है। आपको अब मे बी साढ़े पाँच बजे तक मिल जाए। ओके नाउ अब इसमें पीडीपी लीडर इन्होंने एक और मुद्दा छेड़ने की बात की। उन्होंने बोला कि पाकिस्तान का इशू, कश्मीर का इशू भी हमें पाकिस्तान के साथ डिस्कस करना चाहिए। As a UPSC point of view से मैं यही समझूंगा कि यार कश्मीर एक, देखिए जो इतना ज़्यादा टेरर फैला रहा है अभी पाकिस्तान, वो उसका एक मुद्दा कश्मीर भी है। तो कश्मीर का मुद्दा हमेशा कभी भी लड़ाई से नहीं सुलझ सकता, आप सबको पास्ट हिस्ट्री पता है, तो ये डायलॉग से होगा, तो ये एक ठीक बात है। बट कश्मीर तो कश्मीर है, सिंपल सी बात है, दूध मांगोगे तो खीर दोगे, खीर देंगे, और कश्मीर मांगोगे तो चीर देंगे, तो ऐसा होता है। पर कश्मीर हमारा ही, इंडिया का ही पार्ट है, पाकिस्तान तो क्या कोई भी इससे ले नहीं सकता। But as a UPSC aspirant किसी भी चीज़ को अगर आपने मेंस में पूछा जाए या इंटरव्यू में पैनलिस्ट पूछता है, आपको कंफ्यूज करेगा कि यार वॉर कर देनी चाहिए क्या, नहीं, बिल्कुल भी हर एक चीज़ का डायलॉग से सॉल्यूशन निकल सकता है। क्योंकि अब आप कहोगे वॉर से क्यों नहीं, तो इससे पहले कि पास्ट आप वॉर बता देना और उससे मामला सुलझा नहीं ये बता देना, और इससे टेररिस्ट टेररिज्म और ज़्यादा फैलता भी है, ठीक है। तो ये सब चीज़ें बताई गई, ना ही प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट, ना ही मेंस के लिए, इसको हवा हवा में उड़ा दो इस पूरी न्यूज़ को। और पहले पेज में और कोई न्यूज़ इंपॉर्टेंट है क्या? बिल्कुल भी नहीं, सभी न्यूज़ को हवा में उड़ाओ। मैं उन्हीं न्यूज़ को आपको बताऊंगा जो UPSC पॉइंट ऑफ व्यू से आपके लिए इंपॉर्टेंट है, और मैं जनरली सभी न्यूज़ को कवर करता हूं इसके चलते हुए हर एक पेज से। चलिए, अगर आप चाहते हैं किसी जगह उड़ के जाएं, तो अगर आपको उड़ना है तो आपको प्लेन लेना पड़ेगा। प्लेन में बैठोगे तो वो बोलेंगे चलो आरटीपीसीआर टेस्ट दिखाओ। तो ऐसे ही एक यूपी के होते हैं ना, यूपी के हरियाणा के लोग, सबके पास स्कॉर्पियो तो होगी। हरियाणा के किसी भी बंदे के पास जाओ, हर एक पांचवें घर में आपको स्कॉर्पियो मिलेगी ही मिलेगी, ठीक है। तो थोड़े से अकड़ में भी रहते हैं। तो यूपी का एक बंदा आया, एक छत्तीस साल का बिजनेसमैन, और वहाँ लड़ गया पूरे एयरपोर्ट में, ठीक है। इंदिरा गांधी जो इंटरनेशनल एयरपोर्ट है कि यार मेरे से आरटीपीसीआर टेस्ट कैसे मांग सकते। अरे यार सिंपल सी बात है, कोरोना थर्ड वेव हो रही है, आपसे क्या पीएम मोदी से भी मांगेंगे यहाँ पर, ठीक है। तो चलिए ये तो बात अलग हो गई, बट यहाँ पर मुद्दा आरटीपीसीआर का, क्या ये न्यूज़ आपको नोट करनी है? बिल्कुल भी नहीं। यहाँ पर से मैं बताऊंगा आरटीपीसीआर टेस्ट क्या होता है इन जनरल, और मे बी प्रीलिम्स में इससे क्वेश्चन पूछा जाएगा, मेंस में तो पूछा नहीं जाएगा, ठीक है। डिफाइन आरटीपीसीआर ऐसा नहीं आएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं फिर। सबसे पहले न्यूज़ है आरएडीटी और आरटीपीसीआर में क्या डिफरेंस है। आरएडीटी बहुत सिंपल है, नेजल सैंपल्स, नाक से जो लिक्विड होता है उसको निकाला जाता है, स्वैब निकाला जाता है ताकि एंटीजन डिटेक्ट किया जाए। एंटीजन होता क्या है? फॉरेन सब्सटेंस होता है जो हमारी जब हमारी बॉडी में कोई अटैक होता है तो हमारा फॉरेन सब्सटेंस के लिए हमारी बॉडी रिस्पॉन्स करती है, राइट। तो आरएडीटी वो वही है, रैपिड एंटीजन टेस्ट होता है जिसको 30 मिनट में आपका रिजल्ट हो जाता है, बट उतना एक्यूरेट नहीं होता, इसलिए सभी लोग प्रेफर करते हैं आरटीपीसीआर टेस्ट के लिए। Now like RTPCR, rapid antigen detection test seeks to detect virus rather than antibody produced by the body. तो डायरेक्टली आपसे वायरस टेस्ट के लिए ये डिटेक्ट करता है, बट एक मेजर मैकेनिज्म अलग होता है दोनों का, ठीक है। जनरली दोनों ही सेम प्रिंसिपल तो सेम है, बट इनका प्रोसेस करने का अलग होता है, ठीक है। आरटीपीसीआर टेस्ट को दो से पाँच घंटे लग सकते हैं और रैपिड एंटीजन टेस्ट तीस मिनट में हो जाता है। आरटीपीसीआर टेस्ट क्यों इतना दो से पाँच घंटे लेता है, इससे पहले आपको हिस्ट्री जाननी पड़ेगी, और जो ये हिस्ट्री मैं बता रहा हूँ वो प्रीलिम्स के लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है।
बात आती है 1993 की, जब आ, कैरी मुलिस एक अमेरिकन बायोकेमिस्ट हैं, उन्होंने पीसीआर टेक्निक इन्वेंट किया। आपको कि पॉलीमराइज चेन रिएक्शन होता क्या है? मैं कहूँगा बहुत सिंपल है। आपके बाल का टुकड़ा लिया या स्किन का कोई भी टुकड़ा लिया, मेरे को डीएनए मिल गया आपका। अब इसको इस डीएनए की मल्टीपल मैं कॉपीज़ बना सकता हूँ। ऐसा नहीं कि आपका पूरा हाथ उखाड़ के ले जाऊँगा कि मेरे पास यार कम हो गया डीएनए, अब मैं आपकी वाली उंगली काटूंगा, आपकी आपकी मतलब एक्स पर्सन की, ठीक है। तो ये समझ लेना, जब भी मैं आपकी बोल रहा हूँ पूरे लेक्चर में, वो कोई एक्स पर्सन है, आप नहीं है, ठीक है। तो आपकी ऐसा नहीं कि यार मैं आपका पूरा हाथ तोड़ के डीएनए टेस्ट करने में लग रहा हूँ। पीसीआर टेस्ट का मतलब ये आपका एक स्किन का हल्का टुकड़ा लूंगा तो उससे मेरे पास एक मशीन पर डालूंगा और बहुत सारे डीएनए की कॉपीज बन जाएगी, फिर मैं रिसर्च करूं कुछ भी करूं वो मेरी मर्जी है। तो ये इन्वेंट किया आपने कैरी मुलिस भाई ने, इन्होंने कर दिया पीसीआर टेक्निक, ठीक हो गया। पर जनरली ये मशीन काम करती थी डीएनए के लिए। 1993 में इस खोज के लिए इनको नोबेल प्राइज़ भी मिल गया। बोला कि अरे वाह क्या आपने तगड़ी चीज़ बनाई है, लो आपको नोबेल प्राइज़ हम देंगे और कुछ पैसा भी आपको भर दो, आपकी झोली भर देंगे, ठीक है। डीएनए का लेंगे और इससे मल्टीप्लाई मल्टीपल जो डीएनए है वो बनाना शुरू कर देंगे, चेन रिएक्शन हो जाएगी। बट मोस्ट इंपॉर्टेंट बात ये आती है कि ठीक है ये तो डीएनए के लिए बनाया, बट कोरोना वायरस जो है एक आरएनए वायरस है, तो इसलिए हम क्या करते हैं, इसके लिए आरटीपीसीआर बोलते हैं, नहीं तो हम सिर्फ पीसीआर टेस्ट बोलते हैं। अभी अभी जब जा रहे होते हैं ना, कॉमन वर्ड आपको बोलता है कि चलो पीसीआर टेस्ट दिखाओ, बट नहीं, कोरोना वायरस अगर डीएनए वायरस होता बाई चांस तो आपको सिर्फ बोलते हैं कि चलो पीसीआर टेस्ट दिखाओ, बट कोरोना वायरस एक आरएनए वायरस है, तो आरटी का मतलब क्या है फिर? आरटी का मतलब होता है रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज। इसका मतलब होता है सबसे पहले आरएनए को डीएनए में बदलेंगे, फिर डीएनए को उस मशीन में डालेंगे, फिर वो डबल होगा, उससे रिसर्च वगैरह करेंगे, तो फिर उससे सिंपल सी बात है मल्टीपल हम पता लगा सकते हैं, दवा बना सकते हैं, कुछ भी बना सकते हैं। तो आरटीपीसीआर का मतलब समझ में आया होगा कि इस पहले आरएनए को डीएनए में कन्वर्ट किया जाता है, और इसी कन्वर्जन में दो से पाँच घंटे लग जाते हैं, बीच में थोड़ा सा टाइम लग ही जाता है फिर, ठीक है। तब तभी अगर आपको पहले ही ट्रैवल करना है तो आरटीपीसीआर दो दिन पहले ही यार जेब में रख के चलते रहो। चलो अभी हो क्या रहा है, अभी एक पर्सनल, थोड़ा सा पर्सनल न्यूज़ मैं शेयर करता हूँ। मुझे लग रही है एक्चुअल में खुजली, आपको भी खुजली सर को नहाते नहीं है क्या? नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। ये है, आपने अगर आप उत्तराखंड के हो या किसी गर्म जगह पर रहते हो तो आपने जोंक का नाम सुना होगा, जिसे लीच कहते हैं, लीच, ठीक है। लीचेज सर्च करना, बहुत सारे लोगों को नहीं भी पता होगा क्योंकि बहुत सारे उत्तराखंड में भी ऐसी जगह हैं जहाँ पर लीचेज के बारे में पता नहीं है। लीचेज एक पैरासाइट होती हैं, मतलब होस्ट सेल पे जाती हैं। ये साइंस एंड टेक का, इसमें भी पर्सनल न्यूज, पर्सनल जो मैं जो न्यूज़ आपको बता रहा हूँ उसको, उसमें भी यूपीएससी में घुस जाएंगे हम लोग, ठीक है। तो ऐसा भी कुछ भी बात कर रहे हैं तो तगड़ा ही बोल दे रहे हैं, ऐसा सोचना, ठीक है, कि अरे वाह यार कि आप तो क्या कर रहे हो, हर एक न्यूज़ में UPSC घुसा दे रहे हो, आप लोग भी ऐसे करना। तो क्या होता है पैरासाइट क्या होते हैं, जो होस्ट सेल में है, मतलब वो लीच मुझ पे लगी, उसने अपना खाना मुझसे एक्सट्रैक्ट किया, मेरा ब्लड लिया, बट मुझे मारा नहीं। तो यही काम होता है पैरासाइट का। तो एक्चुअल में जब वो लीच काट लेती है ना तो थोड़ा सा दर्द होता है। तो मैं अभी शाम को टहलने गया था, तो थोड़ा सा बारिश, मैंने कहा जैसा बारिश थी तो बारिश में तो बहुत ज़्यादा हो जाती है, तो फिर वो पाँव में लग गई थी और उससे ऐसा होता है कि बहुत ज़्यादा खुजली लगती है, ईचिंग होती है उस जगह पर, ठीक है। तो चलो ये पर्सनल थोड़ी सी न्यूज़ मैं शेयर करते रहूँगा आप लोगों से। सुबह के पाँच बजे यार, फ़न नहीं होगा तो फ़ायदा है क्या उठने का, है ना आप लोगों के लिए। तो चलो मज़े भी करो, चाय भी पीते रहो कि मम्मी चलो चाय दे दो वगैरह वगैरह, ठीक है, मम्मी पापा चाय आपको देते रहेंगे। चलो नेक्स्ट जोक की बात अलग है, मुद्दा आ जाते हैं N S U I against U G C order on banners thanking P M. University grant commission, मैं बा, बात करूंगा, आपने ट्वेल्थ तक तो जो कर लिया कर लिया, ये आपका C B S E board है, ठीक है। एक ये वाला भी मीम चला था सी बी एस ई वाला, कोई बोलता है सी बी एस ई, पर होता क्या है सी बी एस ई, तो हम C B S E C B S E बोलते हैं। और बचपन में वो बोलते थे दद्दा रबड़ दे दे, दद्दा कटर दे दे, ठीक है। फिर थोड़े थोड़े जब आप बड़े होते गए, आप रबड़ को थोड़ा सिविलाइज, अपने को तगड़ा लोगों के सामने दिखाने के लिए इरेजर दे दो यार, शार्पनर दे दो, ठीक है। तो बात यहीं पर यही आती है कि जो हायर एजुकेशन ट्वेल्थ के बाद की जो एजुकेशन होती है उस सबको ऑल ओवर इंडिया में फॉर्मुलेट करता है यूजीसी, ठीक हो गया। इसको यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन भी कहते हैं। अब इन्होंने क्या बोला कि एक बैनर निकाल दिया और बैनर में लिखा कि thank you Narendra Modi ji जो आपने इतना वैक्सीनेशन या इतना सब लोगों को अवेयर करवाया। उस पर एन एस यू आई जनरली देखिए दो हैं, एक है ए बी वी पी और N S U I. Generally A B V P आपको पता है पॉलिटिकली ओरिएंट है बीजेपी के साथ और एन एस यू आई है कांग्रेस के साथ। तो कांग्रेस के लोगों ने अभी बोला कि यूजीसी आप तो गलत कर रहे हो, पीएम मोदी ने तो अभी जो पेंडेमिक है उसके बारे में उतना एड्रेस भी नहीं किया है ना। तो नेशनल प्रेसिडेंट नीरज कुंदन ने कहा कि pandemic broke in India, centre focused only on building the image of the prime minister, leaving people to suffer, they are doing the same thing this time वगैरह वगैरह, ठीक है, इन्होंने बोलते रहे। पर क्या न्यूज़ इंपॉर्टेंट है? बिल्कुल नहीं, क्योंकि वहाँ पर यूजीसी बोल रही है कि थैंक यू प्रधानमंत्री का जी का इमेज लगा के हाथ जोड़ के कि आपने ये किया, एनएसयूआई कांग्रेस ओरिएंट है, तो उन्होंने बोल दिया कि यार ऐसा बैनर वगैरह मत लगाओ, पीएम मोदी ने कुछ अच्छा काम किया नहीं है। तो ये पॉलिटिकली थोड़े से डिबेट चलते रहते हैं, बट न्यूज़ बिल्कुल भी काम की नहीं है, ना ही प्रीलिम्स के लिए ना ही मेंस के लिए। बट जैसा हमने बोला हम तो तगड़ा ही कर देंगे। हम तगड़ा क्यों कर देंगे? यूजीसी पढ़ कर तगड़ा कर देंगे, ठीक है। चलो पढ़ लेते हैं इसको। जो आज नए लोग जुड़ रहे होंगे, क्योंकि जब भी हम वीडियो सुबह के टाइम पर डालते हैं तो नए लोग बहुत सारे जुड़ते हैं, तो वो कह रहे होंगे सर आज कैसी ये रैंडम सी बातें यार चल रही हैं, ऐसा ही चलता है होगा क्या? नहीं, पर आप देखो क्वालिटी कंटेंट देखो, ठीक है। मैं कहूँगा यूट्यूब में जैसा मैं हर बार कहता हूँ कि फ्री में इतने सारे तीस से चालीस लोग एनालिसिस करते हैं, हमारे एनालिसिस को आप मैच कर लीजिए, कोई टक्कर पर नहीं होगा। ये ऐसा नहीं कि ओवर कॉन्फिडेंस है, ये है कि क्वालिटी कंटेंट, मतलब फन के साथ मस्त तरह पढ़ो, बट जो काम का है वो पढ़ो, जो कि हम नोट्स भी देंगे। मतलब ऐसा एक बार न्यूज़पेपर पढ़ा दो तो आपको फिर न्यूज़पेपर ना पढ़ने की ज़रूरत पड़े। न्यूज़पेपर आप क्यों पढ़ते हो? क्योंकि नोट्स मिल जाए। नोट्स मैं आपको दे रहा हूँ, हर एक न्यूज़ के बारे में बता रहा हूँ। हमने एक नया सेक्शन भी ऐड किया कि इससे प्रीलिम्स से कैसे न्यूज़ आएगा, मेन्स से कैसे, तो क्या दिक्कत है आपको, ठीक है। आप लोगों को कुछ दिक्कत नहीं है, बोल रहा हूँ। चलो यूजीसी यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन, थोड़ा सा ज़्यादा डिस्ट्रैक्ट मत हो जाना, ठीक है, बट मे बी फन तो होना ही चाहिए। यूनिवर्सिटी का ग्रांट कमीशन, और मैं ये भी इंश्योर कर रहा हूँ, करके चल रहा हूँ कि यार चालीस मिनट का लेक्चर अगर मैं किसी टीचर का खुद देखूँ तो पर्सनली बोर हो जाऊँगा मैं, ठीक है। तो मैंने सोचा यार थोड़ा सा पर्सनल चीज़ें या नॉर्मली इसको थोड़ा लाइट मूड होके पढ़ते रहना, जो मज़े लेके, मतलब ऐसा नहीं कि यार पढ़ना है, न्यूज़पेपर आ रहा है सुबह the Hindu का बर्डन लेके मत चलना, एक नया कुछ सीखने को मिलेगा हर एक न्यूज़ से, वो जान के चलना। University grant commission, university grant commission एक स्टैच्यूटरी बॉडी है। स्टैच्यूटरी बॉडी वो बॉडी होती है ना जो लोकसभा राज्यसभा में जाती है और प्रेसिडेंट के बाद साइन होके फिर बिल एक्ट बन जाता है। उसी बॉडी को या उस प्रोसेस के गुजर के जो गई होगी उसे स्टैच्यूटरी बॉडी कहेंगे। बनी थी उन्नीस सौ छप्पन में, सेटअप हुआ था, और इसको पूरा काम दिया गया था कि आप जो हायर एजुकेशन होती है ना, ट्वेल्थ के बाद की एजुकेशन पूरी फॉर्मुलेट आप करो, बीएससी, एमएससी, बीए, एमए जो भी आप कर रहे हो, बीकॉम है, एमकॉम है, बीसीए है, एमसीए, कुछ भी कर रहे हो ट्वेल्थ के बाद, तो वो पूरा सोचो यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन ही देखती है। आज़ादी से पहले क्या लोग पढ़ते नहीं थे? पढ़ते थे, तो तब भी यूजीसी हुआ करती थी, नाइनटीन फोर्टी सिक्स में बनी थी। उस समय ये तीन यूनिवर्सिटीज़ को सुपरवाइज करती थी, एक अलीगढ़, बनारस और दिल्ली की। उन्नीस सौ सैंतालीस में एक कमेटी बनाई गई, आज़ादी से पहले से उन्नीस सौ छियालीस थी, बट उन्नीस सौ सैंतालीस जब भारत आज़ाद हुआ, बोला गया कि यार चलो एक ऐसा कमीशन बनाओ, क्योंकि ये तो उन्नीस सौ छियालीस में बनी हुई बॉडी है, है ना। तो आज़ाद होने के बाद यूनिवर्सिटी एजुकेशन कमीशन सेटअप किया गया उन्नीस सौ अड़तालीस में। एक्चुअल में उन्नीस सौ अड़तालीस में ये कमीशन सेटअप किया गया under the chairmanship of Sarvepalli Radhakrishnan ji. और उनसे बोला गया कि यार देखो ब्रिटिश के वहाँ के लोगों को देखो, हायर एजुकेशन कितना अच्छा है, तो उन्होंने एक कमीशन बना दिया है उन्नीस सौ अड़तालीस में। अभी ये यूजीसी की बात नहीं कर रहा हूँ, ये कमीशन मतलब पाँच छः मेंबर का एक ग्रुप। तो उनसे बोला कि आप हायर एजुकेशन के लिए कुछ ना कुछ बॉडी का प्रस्ताव रखो, हम ब्रिटिश वाली बॉडी नहीं चलाएंगे।
तो सबसे पहले सर्वपल्ली राधाकृष्णन जी की चेयरमैनशिप में ये कमीशन बैठता है और कमीशन बोलो सोचो क्या बोलता है, वो बोलता है कि हम जैसा यूनाइटेड किंगडम में यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन है उसी के मॉडल पर भारत में भी बनाएंगे। तो यूजीसी एट द एंड फॉर्मली 1956 नवंबर 1956 में बन जाता बाय एन एक्ट ऑफ पार्लियामेंट, मतलब वही लोकसभा राज्यसभा में बिल गया, लोगों ने वोट किया, लोग मतलब एमपी जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है, फिर प्रेसिडेंट के पास साइन होके गया और ये बॉडी बन गई। अब जितने भी इनका काम क्या होता है, बहुत सिंपल है कि अलग अलग अगर मैं यूनिवर्सिटीज़ खोलना चाहता हूँ अपने उत्तराखंड के लिए तो उसको रिकग्निशन यूजीसी देगी। क्या ओवरसीज डिस्ट्रीब्यूशन है, ग्रांट है, वो सब यूनिवर्सिटी को कितना पैसा चाहिए, स्कॉलरशिप लगानी है, ठीक है, करिकुलम सेट करना है, ये सब चीज़ें यूजीसी ही बताती है। नाउ नेक्स्ट है eight rare pygmy hogs released Manas national park में। इनके बारे में जानने की ज़रूरत नहीं है। कभी कभी जैसे सुअर होते हैं उनको चढ़ाया करो, ए सुअर के बच्चों, ठीक है, इस तरह से उनको चढ़ाया भी करो। ओके, मजाक कर रहा हूँ। ये है अपनी आ, कौन सी मूवी का डायलॉग है यार, गब्बर सिंह किस में था, शोले में, सुअर के बच्चों आज कितना इनाम लेके आए, तो इस तरह का डायलॉग बोलते रहा करो, मजाक कर रहा हूँ। चलो इसमें हुआ क्या, मानस नेशनल पार्क, यहाँ से हमारा जो मेन टर्म है ये हम निकालेंगे इस न्यूज़ से, हमारा प्रीलिम्स का क्वेश्चन मानस नेशनल पार्क से आ सकता है। बट अभी की न्यूज़ क्या है, मानस नेशनल पार्क में बारह में से आठ जो वाइल्ड पिग हैं और पूरी दुनिया में सबसे छोटे होते हैं स्मॉलेस्ट वाइल्ड पिग, ठीक है, इनको इंट्रोड्यूस करवाया गया। और ये सेकंड बैच है एक्चुअल में जिसको री इंट्रोड्यूस करवाया गया और इसको पैगेमी हॉक कंजर्वेशन प्रोग्राम के द्वारा इस साल। और जनरली मानस नेशनल पार्क में इससे पहले भी इन सुअरों को इंट्रोड्यूस करवाया गया था ताकि इनकी जो पॉपुलेशन है, देखिए वर्ल्ड की स्मॉलेस्ट वाइल्ड पिग्स हैं ये, तो इनको बचाना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इससे पहले भी दो इसमें मेल हैं और चार फीमेल हैं, इनको कैप्चर किया गया बंसबारी रेंज से, जो कि मानस नेशनल पार्क उन्नीस सौ छियानबे में भी आ, स्टार्टिंग टाइम था, ब्रीडिंग प्रोग्राम इनके लिए चलाया गया था। मतलब बचपन से ही इनको पहले से ही आ, जो है कंजर्व किया जा रहा है। तो इसके साथ साथ आ, मानस नेशनल पार्क के साथ साथ इसको सोनाई रूपाई वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, जहाँ पर पैंतीस हॉग, ओरंग नेशनल पार्क। मैं आपसे पूछना चाहूँगा औरंग नेशनल पार्क कौन से राज्य में पड़ता है, बट आज का जो मेन टॉपिक है जो मैं आपको कराऊंगा वो है Manas national park. Manas national park, Manas national park एक यूनेस्को का नेचुरल वर्ल्ड हेरिटेज साइट भी है और यहीं टाइगर रिजर्व, एलिफेंट रिजर्व का जो प्रोजेक्ट था वो यहीं से चला था, आसाम।
कौन से राज्य में है? Generally located in the Himalayan foothills, और किससे जुड़ा हुआ है? रॉयल मानस नेशनल पार्क जो भूटान में है उससे भी जुड़ा हुआ है। मानस रिवर यहाँ से बहती है, ओके, और ये मेजर ट्रिब्यूटरी है ब्रह्मपुत्र रिवर की, और बाद में ये सेपरेट भी होती है। बट मेजर चीज़ क्या है? मेजर है the fauna of sanctuary includes Indian elephant, हाथी, rhinoceros, gaur, Asian water buffaloes, barasingha, Indian tiger, ये आपको यहाँ देखने को मिलेंगे। Park is well known for species of rare endangered wildlife that are not found anywhere else in the world like Assam roofed turtle. कहीं पर विश्व में कहीं नहीं मिलेंगे, इसलिए मानस नेशनल पार्क। ऐसे क्वेश्चन UPSC पूछता है, ठीक है, कि इस पर्टिकुलर नेशनल पार्क की क्या खास विशेषता है, तो आप कहोगे रूब्ड टर्टल, ठीक है, हिस्पिड हेयर, गोल्डन लंगूर, ठीक है, गोल्डन लंगूर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। कौन फेमस है? मानस नेशनल पार्क। तो दो चीज़ें तो हमेशा याद रखना, रूब्ड टर्टल और गोल्डन लंगूर, राइट। ना अब बात करते हैं कुछ एडिटोरियल्स की। सबसे पहला एडिटोरियल है the threat of third wave and new variants make speedy complete inoculation a priority. क्या इसके नोट्स बनाने हैं? बिल्कुल भी नहीं। क्या प्रीलिम्स में आएगा? बिल्कुल भी नहीं आएगा। क्या मेंस में आएगा? बिल्कुल भी नहीं। आज के लिए रेलिवेंट है बस, जो आज के लिए रेलिवेंट है उसको क्या ही पढ़ना, बट मैं इस फिर भी पढ़ाऊँगा। इंडिया में धीरे धीरे eight point six million doses of vaccine एक ही दिन में एडमिनिस्ट्रेटर हम कर रहे हैं, और बहुत ज़्यादा इंप्रेसिव भी है कि यार हम धीरे धीरे वैक्सीनेशन के प्रोग्राम को बढ़ा जा रहे हैं। बट बात ये आती है कि थर्ड वेव जो है उसका अभी भी थ्रेट बना है, कम्युनिटी जो ट्रांसमिशन हो सकता है, लोग मास्क इन सबको इग्नोर कर रहे हैं, तो इससे मॉर्टेलिटी रेट बढ़ सकता है। India is a global laggard with only 17% of the population covered by at least one dose and less than 4% by two. तो यहाँ पर यही है कि यार सिंपल सी बात है कि आ, सिर्फ 17% ऐसा है जिनको वन डोज, एक ही डोज लगी है, जैसे कोविशील्ड, कोवैक्सीन जो भी आपको लगी हो, फिर दूसरी डोज से सिर्फ 4% अभी वैक्सीनेटेड है। मतलब पूरा ओवरऑल कहने का मतलब है कि लार्ज पॉपुलेशन अभी वैक्सीन उनको नहीं दी गई है या उनको वैक्सीन नहीं लगी है due to shortage of vaccine. Okay, इसके कंपेरिजन में यहाँ पर एडिटोरियल ने यूएस से कंपेयर किया है वहाँ पर। और इसराइल तो देखो, इसराइल एक ऐसी कंट्री है जहाँ पर आ, मास्क भी उन्होंने कहा है कि आप मास्क नहीं भी लगाओगे चलेगा, ठीक है। ऐसा वैक्सीनेशन प्रोग्राम भारत में भी हमें चाहिए। फिर अलग-अलग राज्यों के बारे में बताया है, मध्य प्रदेश, कर्नाटका, बिल्कुल भी काम का एडिटोरियल नहीं है ये। नेक्स्ट है यार, अगर किसी भी जगह पर आप ओवर रेगुलेशन करते हो तो ये कहीं ना कहीं उसकी पर्टिकुलर जो भी है उसकी ग्रोथ को कम कर देता है।
तो अभी गवर्नमेंट ने नोटिफाई किया था consumer protection e commerce rule 2020 में, और उसके चलते हुए बहुत सारी चीज़ें, मतलब बहुत ज़्यादा जो कंपनीज है ना ई कॉमर्स है जैसे अमेजॉन, फ्लिपकार्ट, इन सब में ओवर रेगुलेशन सरकार ने कर दिया था। जैसे कि उन्होंने ये बोला था कि एक चीफ कॉम्प्लाइंस ऑफिसर आपको अपॉइंट करना होगा जो कि एक नोडल कॉन्टैक्ट पर्सन होगा, चौबीस इंटू सेवन जो कोऑर्डिनेट करेगा लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज के साथ। मतलब अमेजॉन में कोई भी दिक्कत हो रही है ना, मतलब कोई भी इलीगल काम, इलीगल तो मैं नहीं बोलूँगा, जनरली जो आ, सरकार को नहीं बताना चाहिए वो नहीं बताया जाता है टाइम पे, तो उसके लिए एक nodal twenty four into seven officer होगा जो सरकार की एजेंसीज को लगातार उनको बारे में बताएगा। दूसरा आ, एक third mandated fall back liability on online market in the event of non delivery of goods and services to the consumer. ये सब चीज़ें बहुत ज़्यादा, मतलब एक होता है ना डेली के बेसिस पे जो फ्लैश सेल्स होती हैं उनके बारे में भी सरकार को पता होना चाहिए, ऐसा बोला गया। मतलब कहने का मतलब जो भी आप ट्रांजैक्शन कर रहे हो, जो भी चीज़ें कर रहे हो, छोटी छोटी चीज़ें कर रहे हो जिसमें अमेजोन का और ज़्यादा मैन पावर लगेगा, अमेजोन के और ज़्यादा रुपये खर्चे होंगे, ठीक है, वर्किंग थोड़ा सा डिफिकल्ट हो जाएगी, ऐसे ऐसे कुछ यहाँ पर भारत सरकार ने प्रोविज़न डाल दिए। तो इसी पर पूरा यही कहना है कि अगर आप ऐसे प्रोविज़न लाओगे, ओवर रेगुलेशन लाओगे, तो कहीं ना कहीं ये ग्रोथ को रिटार्ड करेगा और जॉब क्रिएशन को भी कम करेगा, राइट। तो सेंटर ने also appears to be signalling its intent to dig in its heel in the intensifying stand off with the Walmart, Flipkart, Amazon के साथ सेंटर का भी बैटल चल ही रहा था। बहुत सारी कंपनी तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अगेंस्ट सुप्रीम कोर्ट भी और हाई कोर्ट भी गई, ठीक है। तो एट द एंड यहाँ पर यही बोला गया कि over regulation with scope for interpretive ambiguity risk retarding growth and job creation. क्या ये प्रीलिम्स में आएगा या मेंस में आएगा? नहीं, बट मेंस में एक हिस्सा आपका यूज़ कर सकते हो इसका, कि आपको ऐसा आएगा कि ई कॉमर्स की जो कंपनीज हैं उनको और अच्छे से काम करने के लिए भारत सरकार क्या कर सकती है। तो आप एक ये डालें कि ओवर रेगुलेशन नहीं करना चाहिए सरकार को। और ये सिर्फ ये वाला जो मेंस का पॉइंट है वो सिर्फ इसी टॉपिक में नहीं, आप किसी भी टॉपिक में इंक्लूड कर सकते हो, राइट। ना आप बात करेंगे नेक्स्ट एडिटोरियल की, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर हुआ क्या, आयशा सुल्ताना एक फिल्म मेकर हैं, लक्षद्वीप से हैं, और उनको सेडिशन के चार्ज में अभी बुक कर लिया गया था, हालांकि उनको बाद में बेल भी मिली थी। और बात ये हुई थी, एक बीजेपी के लीडर हैं तो उन्होंने कंप्लेन कर दिया आयशा सुल्ताना के लिए कि ये पर्टिकुलर अपने जो फिल्म मेकिंग में ये पर्टिकुलर ये चीज़ें दिखा रही हैं और ये सेडिशन का लिए है, इसलिए उनको गिरफ्तार भी किया गया। इसलिए वो केरला हाई कोर्ट में चली गई प्री अरेस्ट बेल के लिए कि यार अरेस्ट होने से पहले मुझे बेल मिल जाए।
मिस सुल्ताना ने किया क्या, उन्होंने बोला कि is allegedly to have a use the word bio weapon in a television discussion about the recent development in Lakshadweep and its draft reform. Lakshadweep में आप सबको पता ना क्या चीज़ें चल रही है, पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर ये सब चीज़ें बनाई जा रही हैं, बीफ बैन वगैरह बहुत सारी चीज़ें चल रही हैं, और बोला गया है कि ये एक बायो वेपन है, तो उन्होंने टेलीविज़न में बोल दिया। और इसके चलते हुए एक बीजेपी के मेंबर ने कंप्लेन कर दी और बोला कि ये सेडिशन है। सेडिशन क्या है वो मैं आपको बताता हूँ अभी, पर यह पूरा मुद्दा है इस पूरे आर्टिकल का। सेडिशन 1922 में जब महात्मा गांधी जी को अरेस्ट किया गया था, उन्होंने भी बहुत सारी चीज़ें बोली थी, और ख़ुद महात्मा गांधी जी लॉयर हैं, उनसे तो कोई पंगे ले ही नहीं सकता था, तो बहुत सारी चीज़ें बोलते हैं। उन्होंने दो पॉइंट अपने इसमें बोले कि one, he admitted the charge of preaching disaffection towards the existing regime. दूसरा उन्होंने बोला he justifies his act and said that it was his duty to do so, it is a sin to have affection for the system under the British Raj. अब इन्होंने ब्रिटिश के जब ये टाइम था 1922 का, इन्होंने ये बोला, मैं इसको शॉर्ट में समझाता हूँ ये क्या है, ठीक है, आपको ये इनके वर्ड समझ में नहीं आ रहे होंगे, इनको शॉर्ट में समझाता हूँ। इन्होंने ये कहा कि if one person has no affection for a person, कि मैं, मेरा सपोज आपके लिए कोई अफेक्शन नहीं है, मैं थोड़ा सख्त लौंडा हूँ सपोज, और या सिस्टम के लिए, तो अगर मेरा कोई अफेक्शन नहीं है आपके लिए तो मैं आपके लिए कुछ भी, मतलब मैं फ्री हूँ कि मैं आ, कुछ भी फ्री स्पीच दे सकता हूँ, बट बशर्ते एक वहाँ पर शर्त है कि जो मैं चीज़ बोल रहा हूँ उससे वायलेंस इंसाइट या प्रमोट नहीं होना चाहिए। तो सेडिशन की एक बेस्ट डेफिनेशन यही है जो महात्मा गांधी जी ने भी बोला था कि अगर आप किसी पर्टिकुलर सिस्टम या पर्सन के, के लिए अगर आपके मन में अफेक्शन नहीं है तो आप उनके लिए one should be free to give the fullest expression to his disaffection. तो आप उस पर्टिकुलर सिस्टम या आ, उस पर्सन के लिए डिसअफेक्शन शो कर सकते हो कि यार मुझे सही नहीं लगता ये बंदा, बट कुछ ऐसा नहीं बोलोगे कि हाँ सही नहीं लगता तो इसको मार डालो। मतलब मेरे वर्ड वायलेंस प्रमोट या इंसाइट नहीं करने चाहिए, ऐसा हमारे महात्मा गांधी जी ने भी बोला और ये सेडिशन की डेफिनेशन भी है। तो ये पॉलिटिकली नहीं बल्कि लीगली भी बहुत सही डेफिनेशन है और इसी डेफिनेशन का यूज़ करके सुप्रीम कोर्ट ने उन्नीस सौ बासठ में अपना जो डिसीजन सुनाया और इससे बहुत सारे ऐसे केसेज हैं जिन्होंने इनके बारे में ये बोला कि सेडिशन तब तक नहीं माना जाएगा या नहीं माना जाना चाहिए जब तक वो पर्टिकुलर जो एक्सप्रेशन दे रहे हैं स्पीच का उससे वायलेंस ना इंसाइट हो ना ही प्रमोट हो।
2014 में के बाद तो जब मोदी सरकार आई उसके बाद आ, बहुत सारे सेडिशन को फ्रिक्वेंटली यूज़ करने लगे। कोई बोल भी रहा है, कोई लिख भी रहा, कोई इवन ट्वीट भी कर दे रहा, तो उसको बोल रहे हैं कि चलो आप देशद्रोही हो, आपको तो हम जेल में डालेंगे। मुद्दा क्या आपको समझ में आया क्या, क्या मैं बता रहा हूँ? आप कहोगे हाँ सर मुझे तो आयशा सुल्ताना के बारे में पता चल गया, अब आयशा सुल्ताना फिल्म मेकर, उनकी मैं थोड़ी सी फिल्म देख लूँगा। नहीं, ऐसा मत करो। और ना ही आपको इस सिंपल सी बात है, एडिटोरियल से मुद्दा समझ में आया होगा पूरा कि UPSC मेंस में इसको कैसे लिख सकेंगे। ना टॉपर बता पाएगा, ना कोई जो फ्रेशर है, ना जिसने दो अटेम्प्ट दिए हैं वो नहीं समझ पाएगा, क्योंकि पर्टिकुलर एडिटोरियल, एडिटोरियल सिर्फ आपको कंटेम्प्रेरी क्या चल रहा है वो बताता है। सिर्फ आपको पता होगा या मुझे पता होगा, क्योंकि मैं ही रिस्पॉन्सिबल हूँ आपके लिए। सुबह सुबह अगर चाय पी रहे हो हिंदू एनालिसिस हमारा देख के, आप हमारा ही क्यों देख रहे हो, क्यों और हमारा देख रहे हो तो मैं रिस्पॉन्सिबल हूँ पूरा, क्योंकि यार मैं गलत डायरेक्शन दूंगा या उस चीज़ को उतना समझा नहीं पा रहा हूँ तो फ़ायदा क्या आपको देखने का, है ना। तो सिंपल सी बात है, पर ऐसा तो होगा ही नहीं, जो भी हम बोलते हैं वो तगड़ा ही बोलते हैं और तगड़ा ही बता देते हैं आप लोगों को सही डायरेक्शन में। इवन जो फ्रेशर है आज ही UPSC की तैयारी कर रहा है, आज ही UPSC के उसमें जाल में फंसने आ रहा है, तो वो भी समझ जाएगा, ठीक है। UPSC फंसाएगा आप लोगों को, बट आपको अभिमन्यु की तरह नहीं, अभिमन्यु की तरह जाना है पर आना भी है, ठीक है। अभिमन्यु लास्ट चक्र से नहीं, बोला जाता है जब वो माँ के पेट में थे लास्ट वाला जो चक्र से, 7 या 8 चक्र होते हैं ना, अभिमन्यु जब लड़ने गए थे वहाँ से, तो लास्ट चक्र से वापस नहीं आ पाए थे, ठीक है, क्योंकि वही उन्होंने स्ट्रेटजी, ये चक्र कुछ नहीं होता, स्ट्रेटजी के दुश्मन उनको कैसे घेर रहा है। पर बात ये आती है कि इस पूरे आर्टिकल से आप समझोगे कैसे, कैसे यूज़ करना। मैं सबसे पहले बोलूँगा आपको जो ये ग्रीन उसमें या गांधी जी का जो पर्टिकुलर कोट है वो डायरेक्टली मेंशन कर सकते हो अपने आंसर में, ठीक है। बहुत सारे लोगों को लगता है UPSC मेंस में सर अगर किसी का स्टेटमेंट है ज्यों का त्यों लिखना है, यस ज्यों का त्यों लिखना है जो उन्होंने बोला है, कोई मॉडिफिकेशन नहीं मांगता है वहाँ पर, ठीक है। बट यहाँ पर से क्वेश्चन कैसे आएगा ये मैं बता देता हूँ। इस एडिटोरियल में तो पूरा बताया ही नहीं गया सेडिशन के बारे में। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, आज है 23 जून, आपको ये पता है, पर उससे पहले 19 मई यानी कि अब से एक महीने पहले हमने ऑलरेडी इस पर क्वेश्चन कर चुके हैं। नोट किया था वॉइस अगेंस्ट गवर्नमेंट कि अगर आप सरकार के अगेंस्ट कुछ भी आवाज़ उठा रहे हो, पॉजिटिव क्रिटिसिज्म भी कर रहे हो, तो आपको जेल में डाल दिया जा रहा है। जैसे आयशा सुल्ताना को डाला है, तो उसी बेसिस पे ऐसे पहले भी क्वेश्चन बना चुका हूँ। Sedition law has been matter of debate for long in the country. अगर आपको पूरा इसका आंसर देखना है तो मैंने शेयर भी किया है ज्योति मेहता का और एक आई थिंक ज्योति मॉय या रेणु नौटियाल का, ठीक है। तो 19 मई का आप एनालिसिस देखो, ये मैंने खुद एक्सप्लेन भी किया है। 19 मई UPSC mains question pr publication डालें, आपको ये समझ में आ जाएगा, ठीक है। सेडिशन के बारे में थोड़ा सा और भी बता देता हूँ क्योंकि नोट्स भी देना जरूरी है। सेडिशन लॉ न्यूज़ में क्यों था अभी हाल में ही बहुत सारे, अभी तो आयशा सुल्ताना के बेसिस पे ये न्यूज़ मैं आपको बताऊंगा। उनको फिल्म मेकर जो हैं उनको अरेस्ट कर लिया गया था, बट फिर वो केरला हाई कोर्ट गई। हिस्टोरिकल बैकग्राउंड बहुत सिंपल है, ये लॉ को सत्रहवीं शताब्दी का है, जब ब्रिटिश सरकार ने ये इम्प्लीमेंट किया था कि यार अगर आप सरकार के अगेंस्ट कुछ बोलोगे तो आपको जेल में डाल देंगे। तो वहीं से अगर कोई भी बैड ओपिनियन, सरकार ईस्ट इंडिया कंपनी और ब्रिटिश गवर्नमेंट उसमें बैड ओपिनियन सुनना ही नहीं चाहती थी, तो हमारे लोग तो पता ही है भारतीय लोग कितने बकेत हैं, कुछ ना कुछ पंगे करते रहते हैं कि ईस्ट इंडिया कंपनी, तभी तो भगा दिया उनको, है ना। तो लॉ ओरिजिनली ड्राफ्ट हुआ था 1837 में थॉमस मैकला के द्वारा। मैकाले ब्रिटिश हिस्टोरियन पॉलिटिशियन थे, और बाद में हालांकि इंडियन पीनल कोड से इसको हटा दिया गया था 1860 में, बट 1870 में फिर से जरूरत पड़ी, सेक्शन 124 ए लाया गया, इंसर्ट किया गया सर जेम्स स्टीफन के द्वारा, ठीक है। और बहुत ज़्यादा ड्रैकोनियन था, जैसा मैंने बोला ना 2014 के बाद कोई भी लिख भी रहा है ना, इवन ट्वीट भी कर रहा है, पॉजिटिव क्रिटिसिज्म जेल में डाल दे रहे हैं उसको। तो उसके लिए सेक्शन 124 ए आईपीसी इंडियन पीनल कोड में लाया गया। इंडियन पीनल कोड क्या होता है? आईपीसी मतलब एक ऐसा है जिसमें पर्टिकुलर डेफिनेशन दी गई है कि किसका क्या डेफिनेशन है। आप कहोगे सीआरपीसी क्या होता है, मैं कहूँगा उस डेफिनेशन, जैसे मैं कहूँगा किसी पर्टिकुलर ने, किसी पर्सन ने मर्डर कर दिया, मर्डर की डेफिनेशन कहाँ होगी? आईपीसी में होगी। उस मर्डर को इन्वेस्टिगेट करने का प्रोसीजर कहाँ लिखा होगा? सीआरपीसी में। तो सेक्शन 124 ए आईपीसी डिफाइन करता है सेडिशन को। तो एनी पर्सन बाय वर्ड, शब्दों के द्वारा बोला जा रहा है या लिखा जा रहा है, साइन के द्वारा, इवन आप साइन भी कर रहे हो, और बाय विजिबल रिप्रेजेंटेशन और otherwise bring attempts to bring into hatred, contempt, excite attempt, आप वायलेंस जो है इंसाइट कर रहे हो, प्रमोट करते हो, और डिसअफेक्शन शो कर रहे हो towards the government established by law in India, okay, तो उसे सेडिशन कहेंगे। तो पर्टिकुलर ये डेफिनेशन रट लो, जब भी सेडिशन के क्वेश्चन आएंगे आप इसको इंक्लूड करना है। पनिशमेंट क्या हो सकती है? नॉन बेलेबल ऑफेंस है, एक बार आपको जेल में डाल दिया गया तो आप बेल नहीं मिलेगी आपको। तभी वो आयशा सुल्ताना ने प्री अरेस्ट बेल पहले ही केरला हाईकोर्ट से मांगी थी, ठीक है। ज़्यादा से ज़्यादा इसमें तीन साल की जेल, आ, तीन साल से लेके पूरी लाइफ टाइम की जेल हो सकती है, इसमें फ़ाइन भी ऐड होगा। और एक बार कोई सेडिशन के चार्जेस हो गया फिर आप सरकारी नौकरी छोड़ो, यूपीएससी तो छोड़ ही दो आप, कि आप बन पाओगे UPSC IAS एस्पिरेंट, ठीक है। They have to be live without their passport, passport नहीं मिल पाएगा मतलब आप दूसरे कंट्री भी विजिट नहीं कर पाओगे, राइट। और जब कोर्ट चाहे आपको बुला सकती है। नाउ नेक्स्ट टॉपिक है, तो ये वाला टॉपिक मैं पूरा बता चुका हूँ मेंस के बेसिस पे कैसे आएगा, ऑलरेडी हम आंसर राइटिंग कर चुके हैं। जो पुराने एस्पिरेंट है जिन्होंने आंसर राइटिंग की है वो ऐड कर लो गांधी जी का कोट, और जो नए हैं वो आंसर राइटिंग कर लो 19 मई वाला देख के, ठीक है, आपका प्रिपेयर हो जाएगा नोट्स। और ये आंसर राइटिंग नहीं बल्कि मैं नोट्स बताता हूँ और आंसर राइटिंग के फॉर्मेट में, ताकि नोट्स तो पढ़ाता ही हूँ और आंसर राइटिंग भी आप कर पाओ। चलो नेक्स्ट देखो, अलार्म बज गया, देखो मुझे फ़ोन उठा रहा है अभी, ठीक है। तो अब मैं इसको पॉज नहीं करता हूँ, हमें उठाएगा ये फ़ोन, ठीक है, फ़ोन को हम खुद बंद करते हैं। हम्म, चलिए नेक्स्ट एडिटोरियल आता है, the picture is clear, it is top down misinformation. बहुत सिंपल सी बात है, मिस इन्फॉर्मेशन बेस्ड एक क्वेश्चन आएगा हमेशा, जनरल स्टडीज पेपर टू में आ सकता है कि फेक न्यूज़, फेक न्यूज़ के चलते हुए बहुत सारे लोगों की मॉब लिंचिंग हो जाती है कि यार बच्चा उठाने वाली औरत है ये, व्हाट्सएप में ये कर दिया, व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी वाला कि भारत के जो नेशनल एंथम है उसको क्या कर दिया गया है, यूनेस्को ने ये बोल दिया गया है कि सबसे वर्ल्ड का सबसे तगड़ा नेशनल एंथम है। मैं पर्सनली उसको सजेस्ट करना चाहूँगा क्योंकि बहुत अच्छा है। जनगण मन अधिनायक, छत के अंदर नहीं गाते इसलिए मैं नहीं गा रहा हूँ, छत के नीचे। बट यार जब पंद्रह अगस्त होता था, बारिश हो जाती थी तो फील्ड में नहीं करवाते थे, फिर वो छत के नीचे ही करवाते थे, उसमें कहाँ गई देशभक्ति। तो बच्चों को मैं चाहता हूँ कि बाहर बाहर ही करो सब लोग। चलो आज थोड़ा सा ये बकेती बकेती में सैंतीस मिनट हो गए, ज़्यादा ही फन हो गया शायद, ठीक है। बट कमेंट बॉक्स में बताना कुछ ज़्यादा ही फन हो गया या पढ़ाई हुई अच्छे से। चलिए ये वाला आर्टिकल बहुत सिंपल सी बात कहता है कि यार नियरली 23% जो है सर्वे बताता है कि गवर्नमेंट, पॉलिटिशियन, पॉलिटिकल जो पार्टीज़ होती हैं मोस्ट जो है मिस इन्फॉर्मेशन यहाँ से भी फैलती है, जिसमें कि टॉप प्लेटफॉर्म फेसबुक से सोलह प्रतिशत, यूट्यूब से चौदह परसेंट। मतलब अगर यूपीएससी का कोई हिंदू एनालिसिस कर रहा है, इसका मतलब ये नहीं कि सही डायरेक्शन में आपको बता बताए, या मैं किसी को क्रिटिसाइज नहीं कर रहा हूँ, बट बहुत सारे लोग गलत डायरेक्शन में भी होते हैं। आंसर राइटिंग वो टेस्ट सीरीज ले लेते हैं, फ़ायदा क्या? आप पहले डेली के बेसिस पर हमारी टेस्ट सीरीज तो करो। हमारी टेस्ट सीरीज का मतलब डेली के हमारे जो फ्री क्वेश्चन होते हैं उसके लिए कोई पैसा नहीं देना, फ्री में अटैम्प्ट करो यार, फ्री में वीडियो एनालिसिस देखो। पेड यूज़र जो हमारे तगड़े एस्पिरेंट हैं, जो अपने एक साल डेढ़ साल, इवन जो हमारे डॉक्टर्स हैं, हमारे ऐसे एस्पिरेंट नहीं है कि जो फ्रेशर ही हैं, सिर्फ फ्रेशर तो सीखें, एस्पिरेंट डॉक्टर हैं हमारे एस्पिरेंट जो पेड यूज़र की बात कर रहा हूँ, ठीक है। एस्पिरेंट तो देखने वाले बहुत सारे होते हैं, ठीक है, पुलिस में है ऑलरेडी, जम्मू एंड कश्मीर पुलिस में है हमारे जो एस्पिरेंट है, हमारी डायरेक्ट बात होती है। तो बात यह है कि उनकी जो आंसर राइटिंग होती है वो मैं फ्री में शेयर कर देता हूँ, तो आप pr publication Telegram ज्वाइन वो चैनल को ज्वाइन कर लें, ठीक है। व्हाट्सएप से भी मिस इन्फॉर्मेशन फैलती है, तो इसके चलते हुए ये भी देखने को मिल रहा है कि जनरली मिस इन्फॉर्मेशन, ये देखो यहाँ पर क्या है, टॉप डाउन मिस इन्फॉर्मेशन होती है। आधे से ज़्यादा तो कभी-कभी पॉलिटिशियन लिख देते हैं। जैसे वर्ल्ड लेवल के बारे में बात करूँ, डोनाल्ड ट्रंप कुछ भी बिना देखे, डोनाल्ड ट्रंप को आप पुरानी वीडियो देखना डोनाल्ड ट्रंप की, डब्ल्यू डब्ल्यू ई में वो फिर कोई उसको धोते हैं डोनाल्ड ट्रंप को, देखना डब्ल्यू डब्ल्यू ई, आप यूट्यूब पे क्या सर्च करना, W W E Donald Trump वीडियो ऐसे करके, फिर एक बंदा आएगा फिर धोएगा डोनाल्ड ट्रंप को, प्रेसिडेंट बना दिया यूएसए में उसको। ब्राजीलियन प्रेसिडेंट जेर बोल्सनारो, इन्होंने भी मिस इन्फॉर्मेशन फैलाई थी। वो जानबूझ के होती है या उनको पता नहीं रहता, वो तो रब ही जाने। भारत में ऐसा एग्जाम्पल मैं आपको बताता हूँ मिस इन्फॉर्मेशन का, और ये बहुत ज़्यादा लोगों को इम्पैक्ट करती है। सोचो कोई पब्लिक फिगर है यार, वो कुछ बोल दे तो आप पे इम्पैक्ट होगा, ठीक है। तो यहाँ पर क्लेम किया गया कि जो काऊ का यूरिन है, गौमूत्र है, उससे कोविड नाइन्टीन से बचा जा सकता है। कहाँ की बात है ये, ठीक है, बकवास बात। बट ये जो है बहुत सारे पॉलिटिशियन ने क्लेम किया। पॉलिटिशियन तो मतलब ऐसा ऐसा क्लेम करते हैं, पूछो मत। तो top down miss information celebrities के ज़्यादा देखने को मिलती है, पॉलिटिशियन। तो कभी भी फेक न्यूज़ आएगी तो इस पॉइंट को आप ऐड कर लें कि top down misinformation politician celebrities के द्वारा जो किया जा रहा है सबसे ज़्यादा नीड ऑफ द आवर है, और कंसर्न की बात है कि इसको हमने आ, हटाना है। रामदेव, रामदेव ने क्या कहा, पतंजलि जो आयुर्वेद के गुरुदेव हैं, योगा तो बहुत अच्छा करवाते हैं, बट कभी-कभी बोल देते हैं कि जो हमारी दवा है कोरोनिल, उसको डब्ल्यू एच ओ ने सर्टिफाई किया है। डब्ल्यू एच ओ क्यों सर्टिफाई करेगी यार, बहुत झूठी सी बात है। तो एक मिस इन्फॉर्मेशन हो गई ना, तो आप कोरोनिल लेते रहोगे लेते रहोगे, उससे इम्पैक्ट नहीं है और अगला बंदा मर जा रहा है उससे, तो फ़ायदा क्या। तो बात ये आती है कि क्या मिस इन्फॉर्मेशन से यहाँ पर पूरी नॉलेज आपको मिली? नहीं। क्या पूरी नॉलेज हम देंगे? हाँ, बट पूरी नॉलेज देने के बाद ये जो पर्टिकुलर जो एग्जाम्पल हैं वो आपको उस फेक न्यूज़ में इंक्लूड कर देना है। यही चीज़ होती है डेली के आंसर राइटिंग, इसी को कहते हैं, डेली के नोट्स इसी को कहते हैं। है क्या news? Fake news. Fake news बहुत सिंपल है। रिसेंटली सुप्रीम कोर्ट ने सेंटर को बोला कि आप जो information on the existing legal mechanism to deal with the complaint about the content on television channel, आप उसको फर्दर क्रॉस चेक वेरीफाई करके बताओ, ठीक है। सुप्रीम कोर्ट ने मतलब सुओ मोटो स्टार्ट करा। सोचो इतनी फेक न्यूज़ फैली। फेक न्यूज़ क्या होती है? फेक न्यूज़ कोई भी न्यूज़ स्टोरी हो सकती है जिसको रीडर्स के द्वारा गलत पढ़ा जाता है या गलत सेंस में ले लिया जाता है। Usually this story are created to either influence people views, हमारे व्यूज़ को चेंज करने के लिए, पॉलिटिकल एजेंडा बनाने के लिए, अपने बिजनेस को प्रॉफिट दिलवाने के लिए। कभी बोलते हैं ना कि इस पर्टिकुलर साबुन का यूज़ कीजिए और पाइए दो दिन में सुंदरता। मैं कोई रेसिस्ट नहीं हूँ, बट ऐड तो ऐसे ही आते हैं, ठीक है। तो इसके लिए कंट्रोलिंग मैकेनिज्म होना चाहिए। It is a fact checking, ठीक है, रिबटल। तो फेक न्यूज़ को किस तरह से कम कर सकते हो? सबसे पहले फैक्ट चेकिंग साइट्स है, एक फैक्ट चेकिंग है ऑल्ट न्यूज़ करके है, तो वो जितने भी फेक न्यूज़ है उसको कर देता है। तो मैं कहूँगा कि आप जरूर चेक कीजिए। पब्लिक एजुकेशन बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो फेक न्यूज़ को कर्व करने के लिए क्या क्या सॉल्यूशन है, इसी के बेसिस पे एक पूरा क्वेश्चन आएगा और ऑलरेडी क्वेश्चन हम इस पर कर चुके हैं। फैक्ट चेकिंग, एजुकेशन लोगों को, लॉज और रेगुलेशन बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट होने चाहिए। आर्टिकल 19 जो है प्रेस काउंसिल ऑफ इंडिया को बहुत अच्छे से रेगुलेटरी बॉडी है, इसके चलते हुए और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग लॉज इंप्लीमेंट करने चाहिए, न्यूज़ ब्रॉडकास्टर होने चाहिए। पर्टिकुलर ये ये न्यूज़ ब्रॉडकास्टर ये बताए कि पर्टिकुलर न्यूज़ बहुत ज़्यादा जो फैल रही है वो गलत है, ठीक है। इंडियन पीनल कोड में हालांकि बहुत सारे ऐसे प्रोविज़न हैं, तो इस इनको पर्टिकुलर डिफाइन करना चाहिए कि एक न्यूज़ क्या रहेगी। आईटी टेक्नोलॉजी एक्ट 2000, फेसबुक में कोई ऑफेंसिव पोस्ट डाल रहा है, फेक न्यूज़ फैला रहा है, तो उसको आईटी एक्ट 2000 के अंदर पनिश किया जाएगा, ठीक है। वे फॉरवर्ड लास्ट में fake news has existed since the dawn of the printing press, जब से ये छपने चीज़ें शुरू हुई है ना न्यूज़पेपर, फेक न्यूज़ तब से चलती आ रही हुई है। But the age of interest and social media it has found tremendous application, manipulation होता है एल्गोरिथम का, तो एट द एंड जो भी रायोट्स, इससे दंगे, लिंचिंग होती है, इसको कम करने की अभी ज़रूरत है, नीड ऑफ द आवर यही है, क्योंकि ये पॉइजनस एटमोस्फेयर बनाते जा रहा है। ओपेट के पेज के कोई आर्टिकल हैं क्या मस्त? बिल्कुल भी नहीं, कोई भी पढ़ने के नहीं है। अपने बच्चों को कैसे इंगेज करो, how to keep children engage, UPSC के काम का है ही नहीं। Hindutva, Dalit Muslim alliances are not enough to restore secularism, बिल्कुल भी काम का नहीं है, आप इसको यूज़ नहीं कर सकते। House panel for study on malnutrition, अब डायरेक्टली और इनडायरेक्टली इनको आप कोई भी जो, जैसे मैंने बोला ना यूट्यूब से भी पंद्रह परसेंट तो फेक न्यूज़ फैलती हैं, तो डायरेक्टली और इनडायरेक्टली मैं इन सबको पढ़ा दूंगा और इनडायरेक्टली ऐसा कनेक्शन जोड़ूंगा, आपको लगेगा कि हाँ ये तो यूज़ ही कर सकते हैं, सर ने ये वाला पॉइंट नहीं कवर किया। बिल्कुल भी नहीं यार, आप पाँच साल के एनालाइज करो, हम ऐसा नहीं करते कि कोई छोड़ते हैं, पाँच साल की एनालाइज करो पेपर, आपको खुद समझ में आ जाएगा कौन सा काम का है। सात एडिटोरियल आते हैं, डेली के बेसिस पर बनाओगे तो आपकी न्यूज़पेपर कंपनी आप खोल सकते हो। इतने नोट्स नहीं बनाओ, जो जहाँ यूज़ कर पाओगे लिमिटेड नोट्स बनाओ। House panel for study on malnutrition, एक पार्लियामेंट्री पैनल आई और उन्होंने बोला कि ministry of women and child development से कि आप एक सर्वे करवाओ जहां पर अभी जो पेंडेमिक के दौरान जिन लोगों को मेल न्यूट्रिशन हुआ है उनसे कैसे लड़ेंगे। मेल न्यूट्रिशन से रिलेटेड गवर्नमेंट ने पोषण ट्रैकर भी चलाया, जिसने चौदह लाख आंगनवाड़ी जो डिलीवरी सर्विसेज है उसको भी मॉनिटर किया अच्छे से, वहाँ डिस्ट्रीब्यूट किया लोगों को और मेल न्यूट्रिशन के बारे में जानकारी भी दी। बट मेन मुद्दा मेल न्यूट्रिशन का है और ये पूछा भी जाएगा। तो हंगर और malnutrition in India GS paper two का एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो आज मैं आपको करवा रहा हूँ। और मेल न्यूट्रिशन से लड़ने के लिए कम्युनिटी किचन बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। वो कैसे, पहले मैं आपको मेल न्यूट्रिशन के बारे में थोड़ा सा जो इंट्रो या बॉडी पार्ट आपको जो हेल्प करे वो बता देता हूँ। कॉन्स्टिट्यूशनल एंगल मैं इसमें ऐड करूँगा राइट टू फूड, कि हमें खाने का अधिकार है आर्टिकल 21। सरकार की ये रिस्पॉन्सिबिलिटी रहती है, अगर मेरे पास खाने का नहीं है तो सरकार मुझे खाने का दो। आर्टिकल 47 डीपीएसपी, यहाँ लगी ये फंडामेंटल राइट नहीं है बट फिर भी इसमें भी बोला जाता है कि स्टेट रिस्पॉन्सिबल है। 2020 की रैंक है, हालांकि 2021 की रैंक, 2020 की रैंक क्या कहती है, चौरानबे रैंक आई हमारी 107 देशों में से, बहुत गलत बात है। ग्लोबल हंगर इंडेक्स में कितने लोग पुअर हैं, ठीक है। तो रिसेंट की, अब जब भी मैं ये बात करूंगा मेल न्यूट्रिशन की, उसमें नए नए अपडेट हैं उसको ऐड करना, बाकी नोट्स सेम रहेंगे यार। चार साल, पाँच साल, छः साल जब भी UPSC की तैयारी कोई भी कर रहा होगा आपका भाई बहन भी, ये नोट्स रेलिवेंट ही रहेंगे। आईसीएमआर के अंदर 2017 में मेल न्यूट्रिशन एक प्रीडोमिनेंट रिस्क फैक्टर है जो यंगर चिल्ड्रन में डेथ का शिकार बनता है। रीज़न क्या है मेल न्यूट्रिशन के भारत में? सबसे पहले यार मोनोकल्चरल एग्रीकल्चर प्रैक्टिसेस, गेहूं उगा रहे हो तो सिर्फ गेहूं उगा रहे हो, चावल उगा रहे हो चावल चावल ही उगा रहे हो, कोई न्यूट्रिएंट वाली फल उगाओ जो किसानों को भी हेल्प करे। इसके चलते हुए सरकार को भी एमएसपी देनी चाहिए। फूड पैटर्न बदल रहा है, आप मोमो खा रहे हो, चाउमीन खा रहे हो, आप कह रहे हो कि ये नहीं, ये हाका नूडल्स खाता हूँ। पॉवर्टी भी एक कारण है, मतलब आप गरीब हो तो मेल न्यूट्रिशन होगा। मैंने पहले ही बोला आप मतलब एक्स पर्सन। सैनिटेशन, स्वच्छता नहीं है, पीने को साफ पानी नहीं है, मेल न्यूट्रिशन का शिकार हो गए। माइग्रेशन एक one of the best factor है, वन ऑफ द जो रिस्पॉन्सिबल फैक्टर है मेल न्यूट्रिशन के लिए, वो माइग्रेशन है। कैसे? बिहार का कोई बंदा जाता है दिल्ली में, दिल्ली में काम करने जाएगा, उसको पहले तो घर नहीं मिलेगा, झुग्गी झोपड़ी मिलेगी, और सुबह का खाना क्योंकि उसके पास तुरंत होता नहीं, तो सुबह सुबह जाता है वो ब्रेड किसी भी दुकान में सुबह ब्रेकफास्ट चाय कर लेता है, रात को चाय कर लेता है। चाय तो वो बंदे भी करते हैं ना जो UPSC की तैयारी करने जाते हैं और रात को खाना बनाने का टाइम मिलता नहीं है, वो सिर्फ ब्रेड और चाय पी लेते हैं। जब मैं इलेवन ट्वेल्थ किया करता था, ठीक है, मैंने किया उत्तराखंड के पिथौरागढ़ से, चंपावत में पहले इंग्लिश मीडियम नहीं हुआ करते थे, ठीक है, ये मैं आज मैंने बोला पर्सनल चीज़ें भी बताऊंगा। तो नाइन टेंथ के बाद अंग्रेजी माध्यम था नहीं यहाँ पर, तो घर वालों ने कहा ठीक है इसको तो यहाँ भेजेंगे वहाँ भेजेंगे, बढ़ के पढ़ लिख के कुछ बड़ा बनेगा, ठीक है, और यहाँ पर भेज दिया मुझे इलेवन ट्वेल्थ में। तो वहाँ पर भी कभी कभी कुछ एक दो महीने भी, ठीक है, ज़्यादा नहीं, ज़्यादा मैं घर वालों के साथ ही रहा, पर एक दो महीने रात को कभी वो नहीं है तो स्कूल से जाके चाउमीन सेंटर पर जाओ, फिर वहाँ पर स्नूकर पूल खेलो, तो ऐसी चीज़ें होती रहती थी, ठीक है। तो कहने का मतलब माइग्रेशन, तो मैं माइग्रेट किया गया कि मुझे अच्छी एजुकेशन मिले, तो मैं चंपावत से जाके कहाँ गया, पिथौरागढ़ गया। ये उत्तराखंड का ही एक ज़िले हैं, दोनों ही ज़िले हैं। हालांकि चंपावत में बहुत सारे इंग्लिश मीडियम खुल चुके हैं, बट जब मैं करता था तब इंग्लिश मीडियम नहीं थे। तो मैं माइग्रेट होकर चंपावत से पिथौरागढ़ गया कि एक अच्छी एजुकेशन मिल गई। माइग्रेशन तक क्यों करते हैं लोग? माइग्रेशन तब करते हैं जब बेस्ट, चाहे खाने के लिए, जॉब के लिए, ये सब चीज़ें ढूंढने के लिए, राइट। चलिए, तो उसके लिए कम्युनिटी किचन बहुत सिंपल सी बात बता देता हूँ। जैसे कम्युनिटी किचन क्या होते हैं, बहुत सिंपल है। इसको एनजीओ भी सपोर्ट करती है, कभी-कभी सरकार भी सपोर्ट करती है, कभी-कभी कुछ लोग जो होते हैं वो भी इंडिपेंडेंट खोलते हैं। जैसे मैं बा, बात करूंगा, जैसे तमिलनाडु में अम्मा उनवगम राजस्थान में अन्नपूर्णा रसोई, कर्नाटका में इंदिरा कैंटीन, पाँच पाँच रुपये में आपको थाली मिल जाती है। तो जो माइग्रेंट लेबर्स होते हैं यहाँ पर कम्युनिटी किचन में खा सकते हैं। कम्युनिटी किचन प्रमोट करती है, पार्टिसिपेट एंड इमोशनल सपोर्ट देती है, फूड नॉलेज देती है, स्किल्स देती है, सोशल रिलेशनशिप देती है, ठीक है, increasing participant material resources, education provide करती है। तो कहने का मतलब कम्युनिटी किचन एक one of the best solution है मेल न्यूट्रिशन को कम करने के लिए। वर्ल्ड लेवल के बारे में बात करते हैं। Press must not subvert government, Lam China के हांगकांग लीडर से prosecution of Apple Daily was not attack on normal journalist work. Normal वो चल रहा है, बहुत ज़्यादा दबाया जा रहा है वहाँ के लोगों को। No military solution to Afghan situation, US tells Taliban. आ, कोई मिलिट्री सॉल्यूशन नहीं है अफगान सिचुएशन के लिए, इसलिए हमने यूएस जो ट्रूप्स हैं उनको तालिबान से हटा दिया, अफगानिस्तान से हरा दिया गया, आ, हटा दिया गया। तभी अभी अफगानिस्तान में अगर आप देखोगे, अफगानिस्तान के अशरफ गनी प्लस तालिबान के जो टेररिस्ट लीडर हैं वो मिलके सरकार चला रहे हैं अभी। जियानजिंग रीजन में उग्योर मुस्लिम हैं बहुत सारे, और दूसरे जो लोग हैं वहाँ पर भी United Nation Human Right Council ने ये कहा कि जो यूनाइटेड चाइना भी करते आ रही है बहुत ज़्यादा, जैसे उग्यूर मुस्लिम है, और उसके साथ साथ दूसरे जो हैं more than forty country led by Canada voiced grave concern at United Nation Human Right Council on Tuesday about China action Xinjiang, Hong Kong and Tibet. जो चाइना का एक्शन है जियांजिंग रीजन में, हांगकांग में, मतलब तिब्बत को तो पूरा कब्जा ही चुके हैं। हांगकांग ऑटोनॉमस पार्ट है, वो भी चाहते हैं कि यार चाइना का पार्ट पर जाए। हांगकांग में कुछ भी चाइना के अगेंस्ट कुछ बोल रहा है कुछ, तो चाइना उसको गिरफ्तार कर ले रही है, ठीक है। तो ये यूएनएचआरसी में ये मुद्दा उठाया जा रहा है, और उग्यूर मुस्लिम का तो यहाँ पर जिक्र ही नहीं किया है, वो मैं आपको बता रहा हूँ, उग्यूर्स का जिक्र किया गया है, ये देखो, ठीक है। तो हल्का सा एक ही वर्ड दिया गया, बट ये चार पांच चीज़ें हैं जो United Nation Human Right Council में उठाई जा रही हैं, और चालीस से ज़्यादा देश चाइना के अगेंस्ट ये चीज़ें कर रहे हैं। मैं कहूँगा बहुत अच्छी बात है ये, ठीक है, क्योंकि चाइना जितना ज़्यादा डोमिनेटिंग और ऑटोक्रेटिक यहाँ पर हो रहा है ना, कोई देश नहीं हो रहा, राइट। चाइना दूसरा क्रिप्टो करेंसीज को भी टारगेट कर रही है। क्रिप्टो करेंसी जैसे बिटकॉइन, ये एक वर्चुअल करेंसी होती है, जैसे पेटीएम में आपका वॉलेट होता है, इसको कोई रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, आपके घर में अगर दस रुपये का नोट है तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया आपके लिए रिस्पॉन्सिबल है कि वो दस रुपये का नोट लीगल टेंडर है। भारत में क्या है, कोई लीगल टेंडर है? अभी विश्व में एक ही ऐसा देश है जो लीगल टेंडर जिन्होंने बना दिया है, एल सल्वाडोर, जहाँ पर सरकार कह रही है कि अगर आपको कोई रिस्क होगा तो हम ये जो क्रिप्टो करेंसी है उसको लीगल टेंडर बना रहे हैं। चाइना अभी क्यों फोकस कर रहा है? देखो, बिटकॉइन के प्राइसेस बहुत ज़्यादा कम हो गए थे और हाल में ही बहुत सडन पीक आया और बिटकॉइन के प्राइसेस बढ़ चुके थे। चाइना ऐसा क्यों कर रहा है? बहुत सिंपल सी बात है, दो हज़ार सत्रह में तो चाइना की गवर्नमेंट ने बोला कि ये ट्रेड जो चाइना की करेंसी है रेनमिनबी, आप ये क्रिप्टो करेंसी का यूज नहीं करोगे। बट अभी जो वहाँ के माइनर्स हैं जो बिटकॉइन को माइन भी करते हैं, उनको भी अलाउ कर दिया गया है कि आप बिटकॉइन करो, क्योंकि उनको लग रहा है कि धीरे धीरे बिटकॉइन के प्राइसेस बढ़ेंगे और हम क्रिप्टो करेंसी में इन्वेस्ट करने हैं। क्रिप्टो करेंसीज के नेगेटिव इम्पैक्ट क्या है कि अचानक से यार आपने क्रिप्टो करेंसी में सपोज इन्वेस्ट किया, अचानक से प्राइस घट भी सकेंगे। आपने एक हज़ार रुपये का ख़रीदा और सडन से दो रुपये का भी हो सकता है वो, ठीक है। तो ये वॉलेटाइल होता है, सबसे नेगेटिव इम्पैक्ट। तो हमारी जो आम जनता यार वैसे ही गरीब है, भारत में तीस उनतीस प्रतिशत ऐसे हैं जो गरीब हैं, पॉवर्टी लाइन के नीचे हैं, ठीक है। कल भी ये मैंने बताया था आपको। ओके, बिजनेस न्यूज़ में कोई है क्या? कोई बिल्कुल भी नहीं है, काम का जो है नहीं है। आ, ओके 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 ठीक है। और एक और चीज़ है यार, एक और मैं आई थिंक भूल गया, वो है आसाम से रिलेटेड। आई थिंक वो ऐड हुआ या नहीं, वो नहीं तो मैं ऐड कर दूंगा, या मैंने ऐड करने में थोड़ी सी रुको, ठीक है मैं बताता हूँ। एक मुझे लग रहा था कोई मिस हुई है, वो न्यूज़ में दिखाता हूँ आपको। हमसे न्यूज़ छुप के कैसे जाएगी, ये देखो, ये बची है लास्ट न्यूज़। वर्ल्ड का first GM rubber sapling plant जो है आसाम में उगा दिया गया है, जेनेटिकली मॉडिफाइड रबर। अभी मैं बताऊंगा ये कहाँ से पढ़ोगे आप, ये मैं ऑलरेडी पूरी बायोटेक्नोलॉजी की सीरीज ही ला चुका हूँ, और एक बार वो पढ़ लोगे ना तो आगे की हिंदू एनालिसिस एक साल तक ये जीएम क्रॉप पे ही आने वाले हैं। तो एक रबर बोर्ड रिसर्च फार्म है गुवाहाटी में, तो वहाँ वर्ल्ड का, दुनिया का पहला first genetically modified rubber plant establish कर दिया गया है। एक्चुअल में ये मैग्नीज कंटेनिंग सुपर ऑक्साइड इसमें इंक्लूड किया गया है। एक्चुअल में होता क्या है यार, जो रब, रबड़ वाले प्लांट होते हैं ना, तो वो गर्मी की जगह होते हैं, तो जहाँ भी ठंडी जगह हो तो उसको झेल नहीं पाते, तो इसलिए उनके क्या है जीन में ही मॉडिफाई कर दिया जाता है ताकि वो ठंडे को भी झेल लें। तो ये plant was developed by the Kerala based rubber research institute. तो डायरेक्टली सिर्फ ये क्वेश्चन पढ़ना कि वर्ल्ड का फर्स्ट जीएम रबर कहाँ पर इस्टेब्लिश किया गया, आसाम में, ठीक है। और ठंडे से भी ये अब बच जाएगा। नेचुरल रबर हालांकि वार्म ह्यूमिड टेम्परेचर में रहता है, तो इसलिए जो जेनेटिकली इसके जीन में ही मॉडिफाई कर दिया गया, मतलब अब ठंडे इलाकों में भी इसको उगाया जा सकता है। नाउ आप सबको pr publication यूट्यूब चैनल पे जाना है, प्लेलिस्ट पे जाना है, और यहाँ पर आ, एक आपको प्लेलिस्ट मिलेगी साइंस एंड टेक्नोलॉजी, ठीक है। देखो छः वीडियोस हैं, आगे की वीडियो क्यों नहीं आ रही है मैं बता देता हूँ। सोलह जुलाई तक हम एक फोकस कर रहे हैं एक एग्जाम में, सिक्सटीन जुलाई, सोलह जुलाई को वो पेपर है, तभी उनकी जो क्लासेज है मैं अभी उनको दे रहा हूँ। तो सोलह जुलाई तक थोड़ा आंसर राइटिंग में भी कुछ कुछ दिन जो है डिले होगा, बाकी सोलह जुलाई से बीस जुलाई तक, ठीक है। बीस जुलाई के बाद हम कंटिन्यूस करेंगे हर चीज़, ठीक है। फिर हम UPSC प्रीलिम्स में फोकस करेंगे, जो आपका पॉइंट है। बट अभी हम क्या कर रहे हैं, उत्तराखंड का एक एग्जाम आ रहा है फॉरेस्ट इंस्पेक्टर, हम उस पर ज़्यादा फोकस कर रहे हैं। हालांकि जो डेली का एनालिसिस है वो मिलेगा ही आपको टाइम पर, आंसर राइटिंग में कभी कभी उसको मैं स्किप करूँगा, ठीक है। बट ये जीएम क्रॉप के बारे में जानना है तो ये सिर्फ चार वीडियोज़ देखिए।
और एक बार ये वीडियो आपने देख ली तो हिंदू एनालिसिस में हर बार यही आएगा। जीएम क्रॉप ऐसा नहीं कि मैं एक्सप्लेन नहीं कर रहा हूँ वहाँ पर, यहाँ पर पूरा एक्सप्लेन किया है ये, ठीक है। जहाँ पर कुछ दो घंटे का अगर वीडियो लेक्चर है तो उससे ज़्यादा ही समझोगे आप, ठीक है। इनको देख लेना अच्छे से। नाउ यहाँ पर चलिए कमेंट आपके पर लेते हैं। सर आंसर राइटिंग के ग्रुप के लिए ज्वाइन करने के लिए कितना पे करना पड़ेगा? ये है दीप कौर, सिर्फ फोर नाइन्टी नाइन रुपीज़ और एक साल तक आप आंसर राइटिंग कर पाएंगे। Sir please give suggestion about the anthro optional and of course you explain so well and that's बिना पात के भटके हुए। Thank you साक्षी। और सजेशन यार एंथ्रोपोलॉजी के लिए सजेशन किस टाइप का सजेशन चाहिए? मैं कहूँगा एंथ्रोपोलॉजी बहुत स्कोरिंग सब्जेक्ट है, बहुत कम सिलेबस है और टू द पॉइंट जो वहाँ पर मेंशन होते हैं, जैसे एंथ्रोपोलॉजी बहुत सिंपल सी बात है यार, जैसे कहाँ पर से लैंग्वेज का ओरिजिन कहाँ से हुआ, रिलीजन का ओरिजिन कहाँ से हुआ, बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक है। एक बार इनिशियल में मैं कहूँगा थ्योरी पढ़ना आप, एक बेस्ट सजेशन बताता हूँ, जो थ्योरी होगा ना वहाँ पर थ्योरी पार्ट कि एंथ्रोपोलॉजी वाला आई थिंक जो आपका पहला पार्ट होगा ना एंथ्रोपोलॉजी ऑप्शनल का, उसमें पेपर वन जो सिलेबस दिया होगा उसका सिक्स्थ चैप्टर देखना, वो थ्योरी बेस्ड है, पहले उसको पढ़ लेना, फिर उसके बाद व्हाट इज एंथ्रोपोलॉजी पढ़ना, क्योंकि डेफिनेशन आप कर लोगे तो समझ जाओगे। It's sir it's humble request make a short video how to write answer specially intro. यार ये डेथ वैली इसमें कोई रिक्वेस्ट करने वाली बात नहीं है, ऑलरेडी मैं बना चुका हूँ, UPSC पेड ग्रुप डिस्कशन में देखो और UPSC गाइडेंस में देखो, मैंने चार वीडियोस बनाई हैं यार, मैं सभी को बताता हूँ, वो आप देखो और केस स्टडी देखो, पूरा एक्सप्लेन किया इंट्रोडक्शन कैसे लिखना है। सर आपका एनालिसिस सबसे बेस्ट है और बहुत अच्छे से। Salu Singh thank you, many many thanks sir ji, thank you Srivastava ji. Jot Kaur कहती हैं थैंक यू डेली अपडेट के लिए। Sir are you also preparing? नहीं यार, मैं सिर्फ टीचिंग करता हूँ और मेरा पैशन ही टीचिंग है, मैं आपको सिर्फ पढ़ाता हूँ, ठीक है। सर अर्ली मॉर्निंग में बहुत अच्छा लगता है, पूरा डे एक्टिव रहता है। Thank you Roopman, thank you Himanshu sir, बहुत अच्छा एक्सप्लेनेशन है आपका, मुझे काफ़ी हेल्प किया है। Thank you Anjali, very helpful, beginners के लिए तो बहुत मज़ा आ जाता है। ग्रेट, ये देखो मज़े लेने वाले मिस्टर विनीत हैं ये। सर ग्रेट सर, आप इतनी जल्दी न्यूज़ आज कमेंट करो मिस्टर विनीत, ठीक है, आज मज़े लेके दिखाओ। सुबह छः बजे अपलोड कर दिया ये, ठीक है, बकेती नहीं करना मुझसे। Good afternoon sir, good afternoon sir, आपका बिल्कुल बेस सर मेरा बिल्कुल बेस नहीं था हिंदू में, बट सीरियसली आपको वीडियो मैंने सोचा आपका वर्ल्ड बेस्ट है, मेरा काफ़ी बेस इम्प्रूव हो गया। थैंक यू रूपमान, और बहुत अच्छा आपने फीडबैक दिया है, बहुत मज़े आ गए, ठीक है, पढ़ के। आपने माइंड ट्रेन, हाँ ठीक है, पहले मुझे लगा सर आपका बिल्कुल बेस नहीं था the Hindu में, मजाक कर रहा हूँ, ठीक है। 2022 के फन फैक्ट के लिए बोला, 2022 के लिए प्रीलिम्स के लिए जो न्यूज़ इंपॉर्टेंट रहती है प्लीज़ वो भी यार 2022 के लिए ये सब इंपॉर्टेंट है। सर मज़ा शायद ना आता पर न्यूज़ ही लाजवाब आई थी और ऊपर से क्रिस्टल क्लियर कॉन्सेप्ट, मज़े कैसे नहीं। Thank you Saurabh Lochan ji. और आज बताना आज कौन सा ऐड दिखा, मैंने कम कम ऐड लगाए थे आपके कहने पर। थैंक यू सब लोगों के लिए, और ऐसे ही कमेंट करते रहें और मज़े करते रहें, ठीक है।